नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel KRITI VIDYA TUTORIALS में। मैं हूं मिथिलेश वर्मा और आज हम लोग पढ़ेंगे घन एवं घनमूल का पार्ट थर्ड पढ़ेंगे। हम लोग इससे पहले दो पार्ट देख चुके हैं, तो आज हम लोग पार्ट थर्ड देखेंगे और हम लोग बेसिक मैथमेटिक्स के अंतर्गत इसको देख रहे हैं। तो मित्रों ये बता दूं कि ये वीडियो उन लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है जो JTET की तैयारी कर रहे हैं, CTET की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी competitive Exams की तैयारी कर रहे हैं। साथ ही साथ उन नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए भी इम्पोर्टेंट है जो नवोदय, नेतरहाट, सैनिक स्कूल इत्यादि विद्यालय के प्रवेश परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, उन लोगों के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण है ये। तो आइए देखते हैं कुछ प्रश्नों को, जो कि पार्ट वन और पार्ट टू में हम लोग कंसेप्ट सीखे, कुछ ट्रिक सीखे। आज हम लोग मूलतः घनमूल और घन और घनमूल पर कुछ प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है कि चार पूर्णांक बारह बटे एक सौ पच्चीस का घनमूल बराबर है किसके बराबर? एक पूर्णांक दो बटे पाँच, एक पूर्णांक तीन बटे पाँच, एक पूर्णांक चार बटे पाँच या दो पूर्णांक दो बटे पाँच। तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तभी पता चल पाएगा किसके बराबर है यह। तो आइए हम लोग इसको सॉल्व करके देखते हैं। तो पहले हम लोग क्वेश्चन को लिख लेंगे। ये घनमूल का साइन है, ये चार पूर्णांक बारह बटे एक सौ पच्चीस। हम लोग पूर्णांक पहले कैसे तोड़ते हैं सो तो जान लें। चार पूर्णांक बारह बटे एक सौ पच्चीस, पूर्णांक तोड़ने का नियम है इन दोनों को गुना कर देना। तो एक सौ पच्चीस को आप चार से गुना करेंगे, एक सौ पच्चीस को चार से जब गुना करेंगे तो पाँच चौके बीस, पाँच दूनी आठ और दो दस, चार एक चार और एक पाँच, पाँच सौ हो गया। और इसको जोड़ दिया जाता है तो कुल मिला के हो गया पाँच सौ बारह बटे एक सौ पच्चीस। तो हम लोग इसके बराबर लिख सकते हैं, इसके बराबर लिख सकते हैं हम लोग पाँच सौ बारह बटे एक सौ पच्चीस। हम लोग घनमूल निकालने के लिए सीख चुके थे, तो पाँच सौ बारह का जो घनमूल होगा वह हम लोग देख लेते हैं क्या होगा। इसको हम लोग यहाँ तीन लिखना है। पाँच सौ बारह का यदि नहीं जानते हैं तो हम लोग निकाल के देख लेते हैं एक बार फिर से। तो दो है लास्ट में तो दो से कट जाएगा, दो दूनी चार, एक बच गया, दो पच्चे दस, दो छक बारह, फिर दो से तो हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस, फिर दो से यदि बात करें तो हो जाएगा छप्पन, फिर दो से बात करें तो अट्ठाईस, फिर दो से बात करें तो चौदह, फिर दो से बात करें तो सात।
यहाँ थोड़ा मिस्टेक हो गया मित्रों। देखिए दो से यदि डिवाइड करेंगे तो दो छक बारह, दो चौके आठ, फिर दो से करेंगे तो हो जाएगा बत्तीस, और फिर दो से करेंगे तो हो जाएगा सोलह, और सोलह हो गया, फिर दो से करेंगे तो आठ, फिर दो से करेंगे चार, फिर दो से करेंगे तो दो। इस तरह से हम लोग देखेंगे कितना पेयर लगा। एक तीन तीन का जोड़ा हम लोग बनाते हैं, दो और एक तीन, तो दो दूनी चार दूनी आठ। या तो हम लोग कह सकते हैं कि दो पे पावर तीन गुने दो पे पावर तीन गुने दो पे पावर तीन। और पाँच सौ पच्चीस का हम लोग, एक सौ पच्चीस का हम लोग एक से नहीं कटेगा, दो से नहीं, तीन से नहीं, चार से नहीं, पाँच से ही कटेगा, तो पाँच दूनी दस, पचे पच्चीस। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं पाँच पे पावर तीन। यहाँ यदि तीन बैठा रहता है इसका मतलब है कि जिस पर पावर तीन है वो बाहर निकल जाएगा। तो दो गुने दो गुने दो बाहर निकल गया, और इस पर भी पावर है तो पाँच भी बाहर निकल जाएगा। तो दो दूनी चार दूनी कितना हो गया आठ, आठ बटे कितना हो गया पाँच, और आठ बटे पाँच को हम लोग लिख सकते हैं एक पूर्णांक तीन बटे पाँच। तो हमारा जो करेक्ट आंसर हुआ वह हुआ दो। नेक्स्ट प्रश्न है कि one minus ninety one by two hundred sixteen का घनमूल किसके बराबर होगा? One minus five by six, five by six इतना या इनमें से कोई नहीं। तो हम लोग इसको सॉल्व करके ही हम लोग देखेंगे तभी पता चल पाएगा। तो आइए हम लोग सॉल्व करके देखते हैं। यहाँ पर सवाल को लिख लेते हैं one minus ninety one by twenty six. तो हम लोग पहले इसका सिंप्लीफाई कर लेते हैं। एलसीएम हो गया टू वन सिक्स, दो सौ सोलह। तो दो सौ सोलह में यदि हम लोग इक्यानवे घटा लें, दो सौ सोलह माइनस इक्यानवे, छः छः में पाँच एक, यहाँ बच गया ग्यारह में नौ दो, ग्यारह में नौ तो एक सौ पच्चीस बचा ऊपर में। आपका ऊपर हो गया एक सौ पच्चीस और नीचे हो गया दो सौ सोलह। तो दो सौ सोलह पच्चीस का तो हम लोग जानते हैं five into five into five. दो सौ सोलह का देख लिया जाए, दो से तो एक सौ आठ, दो से तो चौवन, फिर दो से तो सत्ताईस, फिर दो से तो दो से नहीं, अब तीन से तीन नौ, फिर थ्री थ्री जा, तो कितना हो गया आपका। यहाँ से इसको हम लोग यदि लिखना चाहें तो हम लोग लिख सकते हैं कि यहाँ तीन है तो इसको हम लोग लिख सकते हैं पाँच पे पावर तीन, एक सौ पच्चीस को, और दो सौ सोलह को लिख सकते हैं दो पे पावर तीन गुने तीन पे पावर तीन। देख रहे हैं ना, तो जिस पर यहाँ पर पावर तीन है मतलब जिस पर जिस पर पावर है वो बाहर निकल जाएगा। पाँच बाहर निकल गया चूंकि पावर तीन है, ये इसमें भी पावर तीन है तो बाहर निकल जाएगा और इसमें भी पावर तीन है तो बाहर निकल जाएगा। तो कुल मिला के कितना हो जाएगा, ये पाँच बटा छः हो जाएगा। पाँच बटे छः मतलब ऑप्शन नंबर टू हमारा जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। तो मित्रों आप समझ रहे होंगे, यदि आपको अच्छा लग रहा होगा वीडियो तो प्लीज़ एक लाइक बटन आप दबा दीजिए। नेक्स्ट प्रश्न हम लोग देखते हैं, ये वर्गमूल से आ गया, क्योंकि वर्गमूल और घनमूल का जो चैप्टर है एक ही साथ रहता है, तो आ गया तो चलिए कोई बात नहीं, हम लोग इसको देख लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। हम लोग इसको सॉल्व करके देखते हैं कि इसका मान क्या होगा, चौंसठ, सोलह, बत्तीस या आठ होगा। तो हम लोग सॉल्व करके देखेंगे तभी बता पाएंगे क्या हो सकेगा। ये हो गया सोलह, ये हो गया आपका तीन, ये हो गया पाँच सौ बारह और ये हो गया आठ। तो हम लोग देखते हैं इसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो हम लोग दो पे पावर तीन लिख सकते हैं इसको, तो ये तीन कैंसिल हो जाएगा। और 512 को क्या लिख सकते हैं, तो हम लोग पहले दो से डिवाइड कर देते हैं, तो दो से दो दूनी चार, दो पचे दस और दो छक बारह, फिर दो से तो एक सौ अट्ठाईस, फिर दो से तो चौंसठ, फिर दो से तो बत्तीस, फिर दो से तो सोलह, फिर दो से तो आठ, फिर दो से तो चार, फिर दो दूनी चार, एक दो तीन। हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, इसको हम लोग यदि लिखना चाहें तो यहाँ सोलह है, यहाँ पर है आपका तीन। हम 512 को लिख सकते हैं दो पे पावर तीन गुने दो पे पावर तीन गुने दो पे पावर तीन, और आठ को भी हम लोग लिख सकते हैं दो पे पावर तीन। आठ को हम लोग आराम से दो पे पावर तीन लिख सकते हैं। तो हम लोग यहाँ तीन है तो तीन जिस पर जिस पर पावर है वो बाहर निकल जाता है, हम लोग जानते ही हैं। तो देखिए कि यहाँ ये सोलह है, इस घर से बाहर रूट से बाहर कौन निकलेगा, तो ये दो निकल जाएगा, फिर ये दो निकल जाएगा, फिर ये भी दो निकल जाएगा, ये भी दो निकल जाएगा। क्यों? जिस जिस पर पावर तीन होता है वो बाहर निकल जाता है। तो आप बता दीजिए कि स्क्वायर रूट है, अब यहाँ है स्क्वायर रूट मतलब वर्गमूल है आ गया आपका, घनमूल का कंसेप्ट उसमें था, ये वर्गमूल का कंसेप्ट आ गया। तो आप 16 को क्या लिख सकते हैं, 16 को तो आप आराम से लिख ही सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, 16 को यदि बात करें दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, सोलह को इतना लिख दिए और फिर ये है सोलह ही है। तो आप समझ रहे होंगे, या तो इसको हम लोग और सिंप्लीफाई कर आराम से कर सकते थे, इसको छोड़ ही दीजिए। इसको हम लोग लिख सकते थे सोलह गुने सोलह, ये भी सोलह है ना, तो जब डबल हो जाता है, जब पावर दो हो जाता है, इस पर कितना हो गया सोलह पे पावर दो, और यहाँ क्या छिपा रहता है दो, तो दो दो कैंसिल हो जाता है। या तो कहिए कि जब जिस पर पावर दो होता है उसको हम लोग बाहर निकाल देते हैं वर्गमूल के केस में, तो बाहर कौन निकल गया आपका सोलह। तो करेक्ट आंसर आप यदि जानना चाहें तो आपका वो होगा दो नंबर।
तो इसमें हम लोग इसको तोड़ेंगे तो भी वही आएगा, ये एक ही बात है। इससे बना लीजिए या तो इसको बना करके सोलह देख लीजिए। जब पेयर बन जाता है, वर्गमूल में जब जोड़ा बन जाता है तो वही निकल जाता है। और घनमूल में तीन तीन का जोड़ा बनाते हैं हम लोग, तीन तीन को एक साथ रखते हैं और जिस पर पावर तीन हो जाता है उसको हम लोग बाहर निकालते हैं। आइए देखते हैं, ये वर्गमूल और घनमूल एक साथ है, कोई बात नहीं, हम लोग आइए सॉल्व करते हैं। इसका सॉल्यूशन क्या होगा, ये चारों में से कौन ऑप्शन सही होगा ये हम लोगों को बताना है। तो हम लोग सॉल्व करके बताते हैं। ये तीन है और ये है वर्गमूल है, ये देखिए zero point zero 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 छः चार। तो हम लोग जानते हैं कि दशमलव का जो स्क्वायर रूट होता है, ये देखिए दशमलव के बाद कितना संख्या है, छह संख्या है, तो तीन संख्या के बाद दशमलव आ जाएगा। तो आठ होगा, इसको आठ ही आठ ही चौंसठ आठ होगा वर्गमूल। तो हम लोग यदि सिंपली बोलें कि चौंसठ का वर्गमूल कितना होगा तो आठ होगा, तो चौंसठ का तो आठ होगा जरूर। अब उसके बाद दशमलव के बाद कितनी संख्या, तो है छह संख्या, तो तीन संख्या हाफ हो जाता है, तो इसका हो जाएगा जीरो पॉइंट, यहाँ छह संख्या है तो आपका तीन संख्या हो जाएगा जीरो जीरो एट, इस तरह का हो जाएगा zero point zero zero eight. यहाँ देखिए छह संख्या है, दो दो चार दो छह, तो बस जस्ट हाफ पे आ जाता है वर्गमूल निकाल लेते हैं तो। और जब इसका वर्गमूल हम लोग निकालेंगे तो हम लोग इसका वर्गमूल निकालेंगे जीरो पॉइंट टू आएगा। आपको यकीन नहीं होगा तो इसको आप तीन बार गुना कर लीजिए, ये आ जाएगा। तो आपका जो करेक्ट आंसर आया।